Hello everyone, welcome to Administrative World and welcome to this class of Public Administration. कुछ टाइम पहले हमने New Horizons of Public Administration नाम की एक बुक को थोड़ा डिस्कस करना स्टार्ट करा था और कुछ रीजंस की वजह से हमें वो डिस्कशन बीच में बंद करना पड़ा। कुछ चैप्टर रहते हैं, तकरीबन सत्रह चैप्टर हमने जो है सेवनटीन चैप्टर वो डिस्कस कर लिए थे। बाकी के बचे हुए चैप्टर्स अब हम डिस्कशन अपनी स्टार्ट करेंगे। तो जो 18 चैप्टर है इस बुक का, मैं थोड़ा बुक के बारे में बता देती हूँ। बुक का नाम है New Horizons of Public Administration, लिखी गई है मोहित भट्टाचार्य के द्वारा। और अगर आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ रहे हैं तो ये एक ऐसी बुक है जो आपको थोड़ी सी advance level of understanding provide कराती है। ओके, बिगिनर के लिए रिकमेंडेड नहीं है क्योंकि यहाँ पर कम शब्दों में ज़्यादा बात कहने की कोशिश करी गई है। तो इसका जो कहते हैं ना इंट्रिंसिक मीनिंग जो होता है वो समझने के लिए आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी ज़रूरी है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की। सो चैप्टर नंबर 18 बेस्ड है फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन पे। फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन ऑल्दो बहुत सिंपल सा टॉपिक है, हमने बहुत बार डिस्कस भी किया है अपने लेक्चर्स में, लेकिन यहाँ पर जो पर्सपेक्टिव देने की कोशिश करी गई है फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो अगर आप चाहते हैं आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के साथ तैयारी करना तो आप बिल्कुल सही जगह पे हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव वर्ल्ड फर्स्ट तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो रेगुलर बेसिस पे देखें। और सेकंड थिंग, हमारे कोर्सेज हैं आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएंगे और इसके अलावा हमारे कोर्सेज चल रही हैं 2024 एंड फर्दर के लिए, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं उन कोर्सेज को। कॉन्टैक्ट डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। इसके अलावा नोट्स वगैरह, टेस्ट सीरीज वगैरह आपको ज्वाइन करनी है तो भी डिटेल्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। ओके, तो chapter 18 is based on financial administration. Let's try to understand what is financial administration और यहाँ पर क्या पर्सपेक्टिव देने की कोशिश करी गई है। मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा देती हूँ। देखो, एक बहुत कॉमन सी चीज़ है कि गवर्नमेंट को पैसा चाहिए, डेफिनेटली इसको फाइनेंस या फंड चाहिए। रीज़न भी क्योंकि गवर्नमेंट को कुछ फंक्शंस परफॉर्म करने हैं और उन फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए गवर्नमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा फंड की ज़रूरत है। अब हमारे यहाँ फिलॉसफी चलती रहती है कि गवर्नमेंट का रोल कितना होना चाहिए। गवर्नमेंट को अगर मैं कहूँ कि स्टेट का रोल कितना होना चाहिए, स्टेट का रोल कम होगा मतलब स्टेट कम फंक्शन परफॉर्म करेगा तो स्टेट को कम फंड की रिक्वायरमेंट होगी। वहीं अगर स्टेट ज़्यादा फंक्शन परफॉर्म करेगा तो ज़्यादा फंड की रिक्वायरमेंट होगी। तो जब हम कहते हैं ना कि वेलफेयर स्टेट होना चाहिए, वेलफेयर स्टेट में मीन हम क्या कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट जो है वो डेवलपमेंट वाला काम करे। वेलफेयर मीन्स वेलफेयर, जो वल्नरेबल सेक्शन है उनको प्रमोट करे, पॉवर्टी को कम करने के लिए एफर्ट लगाए, है ना, इनइक्वालिटी को कम करने के लिए कोशिश करें। तो ये सारा काम हम जिम्मेदारी डाल तो देते हैं गवर्नमेंट के ऊपर, बट वो पैसा कहाँ से आता है? वो अल्टीमेटली आता तो पब्लिक से ही है।
आता तो वो सोसाइटी से ही है, because government को फंड कौन कर रहा है, फाइनेंस कौन दे रहा है, सोसाइटी दे रही है। तो जितना ज़्यादा गवर्नमेंट का फंक्शन होगा, जितना इंपॉर्टेंट इसका रोल होगा, उतने ही ज़्यादा फाइनेंसेस की इसको रिक्वायरमेंट होगी। तो एक फिलोसफी चलती है जिसको हम कहते हैं roll back of state. Roll back of state ये कहता है कि स्टेट का रोल जो है वो कम करो, स्टेट का रोल कम करो, वेलफेयर वाले मेजर पे मत जाओ, मिनिमम रोल रखो और बाकी जो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड कराने का काम है, लोगों को सर्विसेज और गुड्स प्रोवाइड कराने का काम है, वो किसको दे दो आप, प्राइवेट सेक्टर को दे दो। क्योंकि गवर्नमेंट का कम फंक्शन होगा तो गवर्नमेंट के ऊपर फाइनेंशियल जो बर्डन है या सोसाइटी के ऊपर जो फाइनेंशियल बर्डन है वो भी कम होगा। ऑथर यहाँ पर इसी चीज़ के रिगार्डिंग जब चैप्टर स्टार्ट होता है तो इसी चीज़ के रिगार्डिंग यहाँ पर डिस्कशन आपको देखने को मिलेगा। ओके, चलिए कुछ पॉइंट मैं यहाँ पे मेंशन करती हूँ कि government as the manager of society can not function without an assured source of fund. हमें भी पता है अगर हमें, हम भी किसी ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है और हमें अगर मैनेज करना है चीज़ों को तो बिना फाइनेंस चीज़ें मैनेज नहीं हो सकती। और गवर्नमेंट क्या अल्टीमेटली लोगों का ही मैनेजर है, सोसाइटी का मैनेजर है। क्योंकि जैसे आप एग्जाम्पल लें, मैं डेमोक्रेसी के थ्रू आपको समझाना चाहती हूँ, डेमोक्रेसी के एग्जाम्पल के through. What is democracy? Democracy is the rule of people. Simple C definition है इसकी, रूल ऑफ पीपल। लेकिन हमारे यहाँ इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। That means लोग क्या करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव चुन करके भेजते हैं और वो रिप्रेजेंटेटिव क्या करते हैं, जा करके गवर्नमेंट बनाते हैं। अगर मेजोरिटी में होंगे तो वो गवर्नमेंट बनाएंगे। यानी गवर्नमेंट अल्टीमेटली किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लोगों को। ठीक है, गवर्नमेंट अल्टीमेटली किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लोगों को। इसीलिए आप वर्ड पे ध्यान दें, public administration. Administration means collective effort to achieve a common goal, है ना। जब हम सब मिल करके कॉमन गोल को अचीव करने की कोशिश करते हैं, what is public? Public means the government, because government जो है वो लोगों के बिहाफ पे काम कर रही है। गवर्नमेंट किसको रिप्रेजेंट कर रही है, लोगों को रिप्रेजेंट कर रही है। तो गवर्नमेंट के पास पैसा भी कहाँ से आएगा, यही लोग इसको पैसा देंगे काम करने के लिए। So government as the manager of society can not function without an assured source of fund. अब सोसाइटी इसको फंड प्रोवाइड कराती है एक कंडीशन के ऊपर कि जो भी पैसा हम आपको दे रहे हैं ये पैसा आप प्रॉपरली स्पेंड करेंगे पब्लिक पर्पस के लिए। ठीक है, कई बार ये बात भी हो जाती है, आप डिबेट भी देखते हो, कई बार ये न्यूज़ में भी आता है कि टैक्स पेयर्स मनी, कि ये वाली चीज़ टैक्स पेयर मनी से नहीं होनी चाहिए, ये वाला फंक्शन टैक्स पेयर मनी से नहीं परफॉर्म किया जाना चाहिए, एंड सो ऑन। गवर्नमेंट के ऊपर एलिगेशंस लगते रहते हैं अलग अलग गवर्नमेंट के ऊपर। सो टैक्स पेयर की मनी यानी कि लोगों का पैसा, लोगों का पैसा गवर्नमेंट का पैसा नहीं है, वो गवर्नमेंट को दिया गया है ताकि जो भी फंक्शंस हैं उसके, जो एक्सपेंडिचर है वो अच्छे से हो सके। अल्टीमेटली किसके बेनिफिट के लिए है वो? It's like लोगों ने मिलकर के पैसा इकट्ठा किया ताकि वो अपने डेवलपमेंट को इंश्योर कर पाए।
इसी चीज़ में आगे बढ़ते हैं। प्रेजेंट डे अगर आप देखो तो आपको ट्रेंड मिलेगा प्राइवेटाइजेशन का। प्राइवेटाइजेशन का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट का स्फेयर कम से कम करो, प्राइवेट सेक्टर का स्फेयर बढ़ाओ। इसी चीज़ को हम अलग-अलग नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। इसी को हम कहते हैं रोल बैक ऑफ स्टेट, इसी को हम कहते हैं न्यू राइट फिलोसफी, इसी को हम कहते हैं थैचरिज्म, इसी को हम कहते हैं रिगोनॉमिक्स या रिगनिज्म, और इसी को हम कहते हैं नियो लिबरल फिलोसफी। इन सब का एक ही मोटिव है, वो है मिनिमम रोल ऑफ स्टेट या मिनिमम रोल ऑफ गवर्नमेंट। सबका एक ही मकसद है, अलग-अलग नाम से हम इसको जान सकते हैं। सो प्रेजेंट डे जो आपको ट्रेंड देखने को मिलेगा बुक के हिसाब से, that is privatisation. Privatisation means the minimum role of state और गवर्नमेंट। लेकिन ये जो फिलॉसफी है, just as I told you कि इस नई फिलॉसफी को हम कहते हैं स्टेट मिनिमलिज्म, कि स्टेट का मिनिमल रोल होना चाहिए। एंड ये जो फिलॉसफी है प्राइवेटाइजेशन की, इसको हम ट्रेस कर सकते हैं to the right philosophy of Thatcherism and Reaganomics. देखिए मैं आपको एक चीज़ समझाती हूँ। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान मेजर पार्टिसिपेंट थे यूरोपियन एंड बाद में यूएसए भी एंटर कर गया था। मतलब अगर मैं बात करूं, अ, फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर की, तो यूरोपियन पावर और यूएसए ये मेजर पावर थी। यूएसए को इनडायरेक्टली बहुत फ़ायदा हुआ इस चीज़ में। अब ये यहाँ पर ये जो टाइम फेज था अप टू नाइनटीन फिफ्टीज़, यहाँ पर गवर्नमेंट का फंक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। आप यूरोप की बात करें, आप यूएसए की बात करें, यहाँ पर गवर्नमेंट का फंक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। गवर्नमेंट का फंक्शन ज़्यादा बढ़ रहा है तो ज़्यादा एम्प्लॉयज़ भी रखे जा रहे हैं। फिर नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ तक आते आते एक प्रॉब्लम सामने आती है कि अब बात नहीं बनेगी, हमें गवर्नमेंट के रोल को रिड्यूस करना पड़ेगा। तो एक ट्रेंड चला। उस ट्रेंड में जब हम बात करते हैं यूएसए की, तो उस पर वहाँ पर अमेरिका के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे रोनाल्ड रीगन, तो उसको उसी टाइम पर इनको कहा गया रीगनॉमिक्स या रीगनिज्म। और यूके की प्रेसिडेंट थी थैचर, मार्गरेट थैचर, ठीक है, तो उसको क्या कहा गया, थैचरिज्म। ये I hope आपको समझ में आ गया, राइट फिलोसफी, थैचरिज्म और रीगनॉमिक्स, इन सब का क्या कहना है कि the role of state should be minimal. Then आता है, अगर मैं बात करूँ इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स की, लाइक वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, इनका भी एक ही मोटिव रहता है, वो एडवाइस करते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को कि आप गवर्नमेंट की साइज को रिड्यूस करें। बेस्ट एग्जांपल है नाइनटीन नाइनटीन में, 1991 में जब हमारे यहाँ एलपीजी रिफॉर्म लगाए गए। एलपीजी रिफॉर्म थे ही क्या, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, तीनों ही क्या कहते हैं, मिनिमल रोल ऑफ गवर्नमेंट, है ना, ओपन इकोनॉमीज, इन सब के बारे में बात करते हैं। तो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट जो है वो थर्ड वर्ल्ड इकोनॉमी के, अ, इकोनॉमीज में, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में गवर्नमेंट के साइज को रिड्यूस करने की बात करते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी होगी यहाँ पर, ऑल्दो सही है गवर्नमेंट का रोल रिड्यूस किया जाना चाहिए, लेकिन किस हद तक? ओके, बैलेंस्ड व्यू की ज़रूरत है और वो बैलेंस्ड व्यू यहाँ पे दिया गया है कि जो लीडिंग रोल है गवर्नमेंट का, खास करके डेवलपिंग और लीस्ट डेवलप्ड कंट्री में, वो क्या है, डेवलपमेंट को पुश करना। कैसे पुश करेंगे? यहाँ पर लीड कौन करेगा? गवर्नमेंट लीड करेगी, है ना। और दूसरा फंक्शन क्या है? That is to secure the minimum level of quality of life, है ना। एक तो है डेवलपमेंट को इंश्योर करना और दूसरा जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसको बेहतर बनाना। For general public, specially for poor and under privileged, can not be dispersed with. Specially जो वल्नरेबल सेक्शन है, जो अंडर प्रिविलेज्ड सेक्शन है, उनके लिए गवर्नमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गवर्नमेंट का पॉजिटिव फंक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए जब भी हम बात करते हैं कि हमें प्राइवेटाइजेशन किया, अ, करना चाहिए कि नहीं, स्टेट का रोल मिनिमल होना चाहिए कि नहीं, तो एक चीज़ याद रखें कि ये जो नई थ्योरी आई है रोल बैक, अ, थ्योरी या फिर न्यू राइट फिलोसफी, इसको हमें थोड़ा सा ध्यान से अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। It has to be taken with a grain of salt so far as the developing countries are concerned. Developed countries में we can say कि हाँ चलो ठीक है, we can adapt, uh, this new right philosophy, but developing world में या लीस्ट डेवलप्ड कंट्री में आप चाह करके भी स्टेट का जो रोल है, जो पॉजिटिव रोल है, उसको कम नहीं कर सकते। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में क्या फंक्शन परफॉर्म करती है। तो गवर्नमेंट के दो काम होते हैं। एक तो जो पैसा इकट्ठा किया गया वो दो कामों में ऑलमोस्ट लगता है गवर्नमेंट का। पहला आता है मेंटेनेंस फंक्शन। मेंटेनेंस फंक्शन में क्या होता है, गवर्नमेंट अपना डे टू डे काम मेंटेन करती है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करती है, ये बेसिक फंक्शन होते हैं। फिर आते हैं डेवलपमेंट फंक्शन, है ना, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, जो पुअर पीपल हैं उनके लिए पॉवर्टी, अ, को रिड्यूस करने के लिए प्रोग्राम चलाने हैं, लोगों को जॉब देनी है, और भी बहुत सारे होते हैं। तो ये दो प्रकार के फंक्शन होते, होते हैं। लेकिन जब भी हम गवर्नमेंट को एनालाइज करेंगे, जब भी हम थर्ड वर्ल्ड कंट्री के सेंस में गवर्नमेंट के बारे में पढ़ेंगे, तो we have to, uh, keep these two things. पहला, मैं बिल्कुल फर्स्ट उसमें मैंने आपको डिस्कस किया था कि गवर्नमेंट के पास पैसा कहाँ से आ रहा है, लोगों से आ रहा है, पब्लिक उसको पैसा दे रही है। अब मान लो गवर्नमेंट का रोल जितना पॉजिटिव होता जाएगा, यानी जितनी ज़्यादा गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती जाएगी, उतना ज़्यादा गवर्नमेंट जो है वो टैक्सेस लगाएगी, है ना, उतना ज़्यादा गवर्नमेंट जो है वो टैक्सेस चार्ज करेगी। तो ये आप समझ करके देखें कि जिन लोगों को हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, जिन लोगों को डेवलप करने की कोशिश की जा रही है, उन्हीं के ऊपर हम टैक्स ज़्यादा लगा रहे हैं। तो it's like like, आप मेरे को मेरे ही पैसे से डेवलप कर रहे हो, और जबकि मैं ऑलरेडी गरीब हूँ, है ना। So it has to be prudent in expenditure and must not overtax the society which itself is in the process of growing. तो जब भी आप थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की बात करते हो, गवर्नमेंट के फंक्शन को एनालाइज किया जाता है, तो एक चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी कि जिस सोसाइटी को आप ग्रो करने की कोशिश कर रहे हो वहाँ पर ओवरटैक्स मत करो। ये जो टैक्स है इसको मिनिमाइज करो, है ना। ऐसी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करो, ऐसे रिसोर्सेज जनरेट करो जिससे स्टेट को ज़्यादा से ज़्यादा इनकम हो सके और वो फिर पब्लिक वेलफेयर के लिए लगाई जा सके, है ना। So the government has to frame well-planned policies for overall guidance of economy, including the private sector. Private sector को भी डेवलप करना है, लेकिन अल्टीमेटली इनेबल करने का काम, जो कहते हैं ना इनिशिएट करने का काम किसको दिया जाना चाहिए, कौन लीड करेगा? ऑब्वियसली गवर्नमेंट लीड करेगी। गवर्नमेंट एक अच्छा एनवायरनमेंट मेंटेन करके रखती है तो फिर पब्लिक सेक्टर के लिए भी ईजी हो जाता है वहाँ पर फंक्शन परफॉर्म करना। तो ये है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के सेंस में public administration, sorry financial administration. अभी तक हमने जो डिस्कस किया वो डिस्कस किया रोल ऑफ गवर्नमेंट, है ना। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में रोल ऑफ गवर्नमेंट कैसा होना चाहिए, मिनिमल रोल, मैक्सिमम जितना होना चाहिए उसके बारे में हमने बात करी। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा टेक्निकल सेंस में कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन है क्या, बजट क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कौन-कौन से प्रिंसिपल्स फॉलो किए जाते हैं। देखिए ये जो टॉपिक है ना आपकी बुक में, मुझे नहीं लगता इसमें ज़्यादा डिटेल की ज़रूरत है या ज़्यादा डिस्कशन की ज़रूरत है, because straight forward है। अगर आपने फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन वाला टॉपिक बहुत अच्छे से कवर किया है तो आप इस, इस चैप्टर को बहुत ईजीली समझ पाओगे, ओके। बट फिर भी मैंने अपनी तरफ से जितना हो सके उतना इसको कंसाइज और कॉम्प्रिहेंसिव दोनों ही बनाने की कोशिश करी है। कंसाइज इसीलिए कि ज़्यादा हम डिटेल में ना चले जाएं और कॉम्प्रिहेंसिव की कोई इंपॉर्टेंट डिटेल हमसे मिस ना हो जाए। सो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन की अगर मैं बात करूँ तो what is financial administration? सबसे पहले तो यहाँ पर मेरा फर्स्ट फंक्शन आता है planning of public expenditure and revenue, है ना। मुझे पब्लिक, I mean not मुझे बट हाँ गवर्नमेंट को सबसे पहले पब्लिक एक्सपेंडिचर एंड रिवेन्यू को प्लान करना पड़ेगा, फंड्स को अवेलेबल कराना पड़ेगा for government activities, and the government has to ensure कि ये जो फंड कलेक्ट किया गया है वो लॉफुल एंड एफिशिएंट वे में उसका यूज़ किया जाए, है ना। पैसा इकट्ठा करना, एक्सपेंडिचर का हिसाब किताब लगाना, फिर गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ के लिए फंड अवेलेबल करवाना और सही तरीके से उस पैसे का यूज़ करना। फिर एक चीज़ आप याद रखो कि जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट्स होते हैं, जितने भी आप एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट्स देखते हो, चाहे फिर वो कोई, अ, किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है या कोई चीज़ कलेक्ट करनी है, तो वहाँ पे फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन आपको मिल जाएंगे। फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन से मेरा मतलब है कि या तो वो रेवेन्यू गवर्नमेंट के लिए लेकर के आ रहे हैं या फिर वो गवर्नमेंट के ट्रेजरी में से रेवेन्यू ले जा करके लोगों को दे रहे हैं। लेकिन ऑब्वियसली एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन का जो है वो आपको फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन देखने को मिलेगा। इसीलिए एक पॉइंट और मेंशन किया गया है यहाँ पर, वो ये कि financial administration raises important issues of administrative organisation and relationship. यहाँ पर क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन के जो इम्पोर्टेंट मुद्दे होते हैं, है ना, जैसे देखो आपके पास लिमिटेड रिसोर्स है, आप इस चीज़ को मानो कि यू हैव लिमिटेड रिसोर्स, और यहाँ पर रिसोर्स कौन से रिसोर्स की बात हो रही है, आपके पास बात हो रही है फाइनेंसेस की या मनी की, वो लिमिटेड है आपके पास, और लिमिटेड होने के नाते आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि इस लिमिटेड रिसोर्स का एफिशिएंट यूज हो। तो आप वेस्ट नहीं कर सकते यहाँ पर चीज़ों को, और वेस्ट अगर नहीं करोगे तो यहाँ पर जितने भी आपकी प्रोसेस चल रही हैं, जितनी भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, उनको टाइम टू टाइम आपको एनालाइज करना पड़ेगा और जो इम्पोर्टेंट हैं, है ना, उनको प्रायोरिटी देनी पड़ेगी। सो वी कैन से कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन इंपॉर्टेंट मुद्दों को उठाती है, खास करके एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन उनकी जो रिलेशनशिप होती है उनके, और उस हिसाब से पैसे को यूज़ करते हैं ये लोग। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, है ना। It's a composite term for a number of discrete functions. समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हमें तो एक ही चीज़ पता है कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स बजट, जैसे अभी रिसेंटली बजट अनाउंस किया गया है, लेकिन बजट को प्रिपेयर करना, लागू करना, ऑडिटिंग, ये सारे इसका हिस्सा है फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन का। जैसे पहला फंक्शन है क्या, बजट को प्रिपेयर करना, प्रिपरेशन ऑफ बजट। इसके बाद में second important function passing of budget, execution of budget, treasury management, accounting and auditing. यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, बजट को सबसे पहले प्रिपेयर किया जाएगा, बजट को पास किया जाएगा कहाँ से, लेजिस्लेचर इसको मंजूरी देगी, बिकॉज लेजिस्लेचर ही पब्लिक के बिहाफ पर आई है, तो लेजिस्लेचर के पास ये अथॉरिटी है कि एग्जीक्यूटिव जो काम करने वाला है, बजट प्रिपरेशन एग्जीक्यूटिव के द्वारा किया जाता है, मेनली फाइनेंस मिनिस्ट्री हमारे बजट प्रिपेयर करती है, बट उसको पास कौन करता है, हमारी पार्लियामेंट पास करेगी, लेजिस्लेचर पास करेगी अगर मैं स्टेट के कॉन्टेक्स्ट में बोलूँ तो। फिर से एग्जीक्यूशन का काम किसके पास आ गया, एग्जीक्यूटिव के पास आ गया, है ना। ट्रेजरी मैनेज करी जाएगी, ट्रेजरी मीन्स जो पैसा है उसको प्रॉपरली मैनेज करना पड़ेगा आपको, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का सही से ध्यान रखना पड़ेगा। फिर अकाउंटिंग, अकाउंटिंग में हमें पता चल जाता है कि ओके, क्योंकि बहुत सारे फंक्शंस आपको परफॉर्म करने हैं, सो प्रॉपर अकाउंटिंग मेथड होना चाहिए और इसी के बेसिस पे ऑडिटिंग की जाती है by the controller auditor general of India. और इन्हीं की रिपोर्ट से हमें पता चलता है कि जो पैसा एलोकेट किया गया था वो सही जगह पे यूज़ हुआ है या नहीं, या कोई भी पॉलिसी अगर गवर्नमेंट ने चूज़ करी थी तो उसके क्या इम्प्लीकेशंस निकल कर के आए, इन सब चीज़ों के बारे में हमें कैग की रिपोर्ट से पता चल जाता है। तो अगर आपको ये देखना हो कि हमारी कंट्री का फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन हेल्दी है या नहीं, तो आप कैग की रिपोर्ट को जो है वो रेफर कर सकते हैं।
आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में ही बजट के कॉन्सेप्ट को। देखो, ये आपकी बुक में दिया गया है कि बजट का जो है वो बुकाटे नाम की एक टर्म से आया है है ना? जिसका मतलब होता है बैग और फिर उसको एक सटायर के तौर पे बजट वर्ड यूज़ किया गया था और उससे चलता आ रहा है फिर बजट का मतलब क्या होता है। बट जिस सेंस में हम प्रेजेंट डे यूज़ करते हैं it is the first step in government's financial administration और इसका जो शेप है साइज़ है डिटेल्स हैं, वो बताता है कि जो रूलिंग क्लास है उसका परसेप्शन क्या है है ना? प्रेजेंट गवर्नमेंट का बजट जो है उसका आउटलुक देता है। ये हर साल बताता है कि गवर्नमेंट किस डायरेक्शन में काम कर रही है है ना? जैसे इलेक्शन से पहले पॉलिटिकल मैनिफेस्टो होता है ना हर एक पार्टी का, वैसे ही काइंड ऑफ़ ये भी एक प्रकार का मैनिफेस्टो ही है। मैनिफेस्टो में तो प्रॉमिस किए जाते हैं, इसमें एक्चुअल कंक्रीट वे में काम हो रहा है but kind of ruling class की आइडियोलॉजी और उसके परसेप्शन के बारे में हमें पता चल जाता है। गवर्नमेंट है जो जो पावर में रूलिंग क्लास है सॉरी रूलिंग पार्टी है, उनकी कुछ पॉलिसीज़ हैं, वो कुछ काम करना चाहते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जिनके बेसिस पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा, लोगों ने उनको चुना। सो वो पॉलिसीज़ जो इम्प्लीमेंट करने वाले हैं वो वो उनके बजट में रिफ्लेक्ट होती हैं, ठीक है? मान लीजिए कोई गवर्नमेंट है जो जो ऐसी पॉलिसीज़ लेकर के आना चाहती है जिसमें करप्शन ना हो, है ना? तो आपको फील होगा कि एक बहुत बड़ी अमाउंट जो है वो इस चीज़ में लगाई जा रही है कि प्रॉपर विजिलेंस कमीशन हमारे यहाँ बनाया जाए आ, ऐसे जो है टेक्निक और सिस्टम डेवलप करा जाए जिसमें करप्शन कम से कम हो, या फिर ऐसी कोई गवर्नमेंट है जो एजुकेशन पे ज़्यादा फोकस करती है, तो आपको पॉलिसीज़ भी ऐसे ही देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं बजट के ही अंदर जो सबसे पहले बजट यूज़ किया जाता था। जैसे हम अगर आप लोग अपना खुद का अकाउंट वगैरह मेंटेन करते हो, अकाउंट इन the sense अगर आपको अपना जो हिसाब किताब लिखने की आदत है, तो हमारा बड़ा सिंपल होता है। कैसे? एक साइड में हमने क्या लिखा, हमने लिखा कि कितनी इनकम हुई हमारी रेवेन्यू, और एक साइड में एक्सपेंडिचर लिखा, है ना। वैसा ही कुछ आपको लाइन आइटम बजट के अंदर देखने को मिलेगा, थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर क्या किया जाता है कि हम क्या चीज़ अचीव करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मुझे एक्सपेंडिचर का हिसाब लिखना है, तो फॉर एग्जांपल मुझे कोई बैग खरीदना है, मुझे कोई ड्रेस खरीदनी है, मुझे कुछ बुक्स खरीदनी है, है ना, और मान लीजिए मुझे ट्रैवल करना है तो ट्रैवल कॉस्ट, इन सारी चीज़ों पे, तो इसके आगे फिर प्राइस टैग ऐड कर दिया जाता है कि अच्छा थाउजेंड रुपीज़ की बुक्स आ जाएंगी, ड्रेस मान लीजिए ये फाइव हंड्रेड की आ गई, बैग मान लीजिए फाइव हंड्रेड का आ गया, ट्रैवल कॉस्ट मान लीजिए थाउजेंड रुपीज़ होगी। तो इन सारी चीज़ों में ये क्या हुआ कि एक ऑब्जेक्टिव था और हमने उसके सामने एक प्राइस टैग लगा दिया। इसको हम कहते हैं लाइन आइटम बजटिंग। ये ट्रेडिशनल मेथड है बजट लिखने का, ध्यान रखिएगा। It is the traditional budget और इसको कहते क्या है, लाइन आइटम कहते हैं, because इसमें क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट मीन्स जो एम है, जो गोल है, जो हम अचीव करना चाहते हैं, वो लेफ्ट साइड में लिखा होता है और उसकी जो कॉस्ट है वो राइट साइड में लिखी होती है। जैसे मान लीजिए मनरेगा जो है उसके ऊपर गवर्नमेंट चाहती है इतना पैसा खर्च करा जाए, तो वो आ, इस तरीके से जो है एक तरफ लेफ्ट साइड में उसका ऑब्जेक्टिव और राइट साइड में पैसा जो है वो लिखा हुआ होता है। ट्रेडिशनल मेथड है ये। वाइल्डस्की ने कहा था कि ये जो मेथड है ना बजट वाला, it's a kind of series of goals with price tag attached. सही है, अभी मैंने आपको बताया था कि क्या है, आपके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं और साथ में प्राइस टैग लिखा हुआ है। तो यही कहा उन्होंने कि it's a series of goals with price tag attached. Okay, next हम बात करते हैं कि एक ये जो बजट होता है, बजट एक प्रकार से सिर्फ लिस्ट नहीं है, सिर्फ कुछ नंबर्स नहीं लिखे हुए, है ना, कि कितना टैक्स आने वाला है, कितना एक्सपेंडिचर होने वाला है, सिर्फ यही चीज़ें मेंशन नहीं है। In reality it's a statement of estimated receipt and expense during a fixed period and much more than that. ठीक है, सिर्फ रिवेन्यू और एक्सपेंडिचर के रिसीट्स के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हम बजट से पता लगाते हैं। कैसे समझते हैं, ये तो इवोल्यूशन वाला कॉन्सेप्ट आ गया। अभी मैंने आपको बताया कि बजट जो है वो लोगों की एस्पिरेशन के बारे में बताता है। आपने देखा होगा कि जैसे ही बजट आता है उसके बाद में बहुत सारी डिबेट होती हैं, किसी ना किसी पॉइंट को लेकर के हमेशा कोई ना कोई सेक्शन जो है सोसाइटी का वो नाराज होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, सोसाइटी के अंदर बहुत सारे व्यू पॉइंट हैं, बहुत सारे इंटरेस्ट हैं, है ना। और गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को उन सारे इंटरेस्ट को एडजस्ट करके सबसे बढ़िया पॉलिसी यहाँ पर डिसाइड करनी होगी। तो यही होता है बजट। बजट में गवर्नमेंट जो है अपना एजेंडा बताती है और ये इंश्योर करती है कि मैक्सिमम बेनिफिट सोसाइटी तक लाया जा सके। अब ये जो बजटरी मेथड मैंने आपको बताया, इसका एक इवोल्यूशन प्रोसेस देखने को मिलता है। इवोल्यूशन प्रोसेस मीन्स तकरीबन छः स्टेप्स हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे। छः तरीके से बजट को लिखा जाए या बजट को यूज़ किया जाता है। सबसे पुराना ट्रेडिशनल और लाइन आइटम बजटिंग, जिसमें क्या होता है, हमें पता होता है कि ओके पॉवर्टी के ऊपर इतना पैसा गया, एजुकेशन पे इतना पैसा गया, कि हेल्थ के ऊपर हमने इतना पैसा लगाया। ये बिल्कुल ट्रेडिशनल आइटम है, ट्रेडिशनल मेथड है। फिर आता है परफॉर्मेंस बजटिंग। परफॉर्मेंस बजटिंग क्या होता है कि कैसा परफॉर्म करे, कोई भी हमने स्कीम यूज़ करी है तो हम इसके परफॉर्मेंस को ध्यान में रखते हैं, ठीक है। सिर्फ ऑब्जेक्टिव ही नहीं, परफॉर्मेंस को भी ध्यान में रखा जाता है और फिर हम बजटिंग प्रिपेयर करते हैं। नेक्स्ट आता है प्लानिंग प्रोग्रामिंग बजटिंग सिस्टम। ये थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल्ड है as compare to performance budgeting. इसमें क्या इंश्योर किया जाता है, मान लीजिए गवर्नमेंट का method, government want to ensure, Covid आया उसके बाद में मान लीजिए गवर्नमेंट चाहती है कि हेल्थ के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंडिचर हो, तो सबसे पहले प्लानिंग करी जाएगी कि इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हम किस तरीके से काम कर सकते हैं जिससे कम से कम फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन में maximum to maximum benefit achieve हो सोसाइटी को। तो प्लानिंग की जाती है, प्रोग्रामिंग की जाती है और फिर बजट जो है वो डिसाइड किया जाता है। देखिए यहाँ पे मैं बहुत शॉर्ट में बता रही हूँ, अगर आप चाहते हैं कि हम इस पूरे बजट के बारे में, टाइप्स ऑफ बजट के बारे में डिटेल में डिस्कस करें तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, और लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट्स होने चाहिए, अगर कमेंट्स नहीं होंगे तो देखो मोटिवेशन नहीं आता है लेक्चर सीरीज आगे कंटिन्यू करने का।
तो जितना हो सके आप चाहते हैं कि ऐसे ही अमेजिंग लेक्चर्स हम लेके आते रहें तो कमेंट ज़रूर करिए। Then आता है मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव। इसमें क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव हमने सेट कर दिया, फिर लोगों को मोटिवेट किया जाता है, एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट किया जाता है और उस हिसाब से मैनेजमेंट की जाती है। नहीं, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव सेट किया, फिर मैनेजमेंट होती है ऑब्जेक्टिव के हिसाब से। फिर आता है zero based budgeting. Zero based budgeting में मतलब मान लीजिए आपने पिछले साल आपने खर्चा करना था हज़ार रुपये का बुक्स पे, लेकिन आप खर्चा कितना कर पाए, सिर्फ फाइव हंड्रेड कर पाए, पाँच सौ रुपये आपके बच गए, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि वो पाँच सौ रुपये आप ट्रेडिशनल मेथड से या पिछले साल आपके जो टारगेट थे आप उसी हिसाब से यूज़ करते रहेंगे। ये फाइव हंड्रेड हम बुक्स के लिए मान लेंगे ज़ीरो रुपये और ये फाइव हंड्रेड हम नेक्स्ट उसमें ऐड करेंगे नेक्स्ट ईयर के लिए। और अब हम देखेंगे कि अब हमारी क्या प्रायोरिटी है, हमें बुक्स 500 की चाहिए, हमें बुक्स कम ज़्यादा की चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हर साल बेस जो वो ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं ताकि हमारी जो स्कीम्स हैं, जो प्लान्स हैं, उनको हम प्रायोरिटाइज कर पाएँ, कौन से इंपॉर्टेंट हैं और कौन से कम इंपॉर्टेंट हैं। And the last one is budget as a political instrument, political management. ये बहुत बार हम यूज़ कर चुके हैं, how budget is budget is an important instrument of political management. देखिए अल्टीमेटली बजट जो है वो कौन प्रेजेंट कर रहा है, आपकी government, and it's a part of fiscal policy. Government कैसी पॉलिसी लेकर के आती है उसी का हिस्सा होता है ये, है ना। सो बजट को पॉलिटिकल मैनेजमेंट भी बोला जाता है because ultimately through the budget government अपना एजेंडा रखती है, अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करती है और इसके हिसाब से हम गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस को भी अच्छे से एनालाइज कर पाते हैं। नेक्स्ट आता है कि जब हम गवर्नमेंट के द्वारा बताए गए प्लान्स एंड पॉलिसीज जब बजट में देखते हैं तो वो बजट कैसे तैयार किया जाता है। प्रोसेस एक अलग चीज़ है, लेकिन बजट को तैयार करते टाइम कुछ प्रिंसिपल्स हमें ध्यान में रखने पड़ते हैं। बजट जो है वो एक प्रकार का प्लान है या एक प्रकार का we can say government का एक्शन प्लान है from the financial point of view, है ना। गवर्नमेंट ने बड़ी बड़ी बातें करी, लेकिन अल्टीमेटली गवर्नमेंट जो है वो अपने बजट के थ्रू लोगों को बताती है कि जो हमने बोला था उसको कितना हम कंक्रीट फॉर्म में, कितना हम रियलिटी में इम्प्लीमेंट कर पाएंगे। So it's action plan from the financial point of view. So there are various principles and process involved in the formulation of budget. याद रखिएगा, प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेस की हम बात करेंगे तो कुछ प्रिंसिपल्स यहाँ पे तकरीबन सात प्रिंसिपल के बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो फॉलो किए जाना ज़रूरी है जब हम बजट प्रिपेयर करते हैं तब। तो सबसे पहला आता है जी पब्लिसिटी का। बजट को पब्लिक में लाया जाना चाहिए ताकि लोग और प्रेस यानी मीडिया फ्रीली अपने व्यूज को एक्सप्रेस कर पाए। बट याद रखिएगा, जब तक बजट लेजिस्लेचर के सामने नहीं आ जाता, जब तक बजट जो है वो एक तरीके से अनाउंस नहीं किया जाता, बजट को जो है जैसे फर्स्ट फैब को बजट को लाया जाता है ना, बजट लेजिस्लेचर के सामने रखा जाता है, तब तक बजट जो है वो पब्लिक के बीच में डिस्क्लोज नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो ये गलत है, है ना। सबसे पहला काम होता है बजट को लेजिस्लेचर के सामने रखना। अगर इससे पहले बजट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज होती है तो ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है and it can harm the public interest, क्योंकि मे बी किसी को आइडिया हो जाए कि गवर्नमेंट इस सेक्टर में इतना पैसा लगाने वाली है, तो गवर्नमेंट के ऊपर या कोई भी जो है वो प्रेशर बनाने की कोशिश कर सकते हैं। So it's a wrong thing कि बिना लेजिस्लेचर के सामने रखे बजट लोगों तक पता चला, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन जब लेजिस्लेचर के सामने रख दिया उसके बाद में ये पब्लिक होना चाहिए, तब लोग जो है उसके ऊपर डिस्कशन कर सकते हैं। क्लैरिटी एंड प्रिसीजन बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, प्रिसाइज होना चाहिए। वर्ड अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं। इसका मतलब क्लैरिटी मीन्स कि ऐसे तरीके से लिखा जाए जिससे आम जनता भी इसको समझ पाए, उसको भी पता हो कि अच्छा इतना पैसा गवर्नमेंट यहाँ पे लगाने वाली है, और प्रिसाइज हो, ऐसे रफ ना लिखा जाए कि ओके दो सौ करोड़ यहाँ पे लगा दिए, यहाँ पे लगा दिए, नहीं, एग्जैक्ट होना चाहिए। कॉम्प्रिहेंसिवनेस में क्या आ जाता है, बेसिकली जो एंटायर फिस्कल प्लान है गवर्नमेंट का should be integrated and summarised in the budget. कोशिश की जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव बजट को बनाया जाए। ऐसा नहीं है कि बजट के अंदर गवर्नमेंट ने कुछ अनाउंस ही नहीं किया और छः महीने बाद गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा फिस्कल अनाउंसमेंट कर दिया, बहुत बड़ी पॉलिसी अनाउंस कर दी। कोशिश की जानी चाहिए कि जो गवर्नमेंट का एजेंडा है फॉर the next year वो बजट के अंदर मेंशन हो। यूनिटी होनी चाहिए, all government receipt should be consolidated into one general fund for financing all expenditure. जैसे हमारे यहाँ कंसोलिडेटिंग फंड ऑफ इंडिया है, तो जितना भी पब्लिक रिवेन्यू है वो एक फंड के अंदर रखा जाता है ताकि सारे एक्सपेंडिचर को वहाँ से फाइनेंस किया जा सके। नेक्स्ट है पीरियोडिसिटी, यानी एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे बजट आना चाहिए। ऐसा नहीं है इस बार फेब में आ रहा है, अगली बार मार्च में आ रहा है, अगली बार ये जून जुलाई में पास किया जा रहा है, नहीं। जो बजट है उसको एक फिक्स टाइम पीरियड के अंदर प्रेजेंट, प्रिपेयर और इनेक्ट किया जाना चाहिए। एक्यूरेसी, जो इन्फॉर्मेशन वहाँ पर दी गई है, जो सोर्स यूज़ किया गया है वो भी एक्यूरेट होना चाहिए। So the information on which budget estimated are based must be sufficiently accurate, okay, ताकि लोग, जनता, मीडिया और लेजिस्लेटर उस इंफॉर्मेशन को अच्छे से इवैल्यूएट कर पाए। And the last one is integrity. Integrity means obviously एक बहुत बड़ी टर्म है इंटीग्रिटी अपने आप में, बट आप याद रखिए कि जिस फिलॉसफी के तहत, जिस एजेंडा के तहत बजट को बनाया गया था, सेम तरीके से बजट को इम्प्लीमेंट भी किया जाना चाहिए। अगर बजट बनने में बड़ा अच्छा है लेकिन उसको इनेक्ट बहुत अच्छा नहीं किया गया है तो ये एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव मिसअंडरस्टैंडिंग कॉज करेगी एंड ये लॉन्ग टर्म में पब्लिक इंटरेस्ट को भी हार्म करेगी। तो ये सेवन प्रिंसिपल्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए when we are preparing the budget. ये था हमारा लेक्चर, इसको मैं कहूँगी 18.1 because 18 chapter का ये फर्स्ट लेक्चर है। इस चैप्टर को जितना हो सके हम डिटेल में और जल्दी कवर करने की कोशिश करेंगे। For that you have to subscribe the Administrative World. जल्दी से आपको कम से कम अभी हम फिफ्टी सिक्स के आसपास हैं, है ना? एटलीस्ट आप सिक्सटी तक तो पहुँचाइए। वन लाख का टारगेट भी हमें अचीव करना है, यानी जितने ज़्यादा लोग हो सकें एडमिनिस्ट्रेटिव वर्ल्ड में उतना ही फ़ायदा है। Because यहाँ पर आपको कंटेंट मिलता है रिगार्डिंग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और कोशिश की जाती है कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा भी आपके लिए बहुत कुछ लाया जा सके ओके अभी तो सिर्फ सोच रहे हैं, कोशिश की जा रही है मतलब और सब्जेक्ट भी हम जितना जल्दी हो सके इंटीग्रेट करें और आपके प्रिपरेशन को यहाँ से कहीं और ले जाने की ज़रूरत ना पड़े okay so that is for today कल मिलते हैं till then take care and bye bye.